गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो फ्रेंड्स, आज हम मनाने जा रहे हैं aam ke patton ka toran, जो दिवाली के शुभ अवसर पर और किसी भी धार्मिक कार्य के शुभ अवसर पर अगर आप मेन गेट पर या किसी भी गेट पर लगाते हैं तो बहुत ही शुभ माना जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये आम का पेड़ है, हमारे घर के पास में ही है और छत पे से मैं इसके बड़े बड़े पत्ते तोड़ लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एक एक करके मैं आम के पत्ते तोड़ लेती हूँ। ये देखिए इस प्रकार से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इतने सारे पत्ते तोड़ लिए हैं आम के। और ये देखिए, इन पत्तों को मैंने पानी से धोकर साफ़ कर लिया है। और यहाँ पर मैंने छोटी सुई, बड़ी सुई, मोटा धागा, पतला धागा, कैंची और ये देखिए दो प्रकार के फूल लिए हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं सबसे बड़े जो पत्ते हैं वो पत्ते निकाल लेती हूँ, छः पत्ते। और फ्रेंड्स, इन पत्तों की जो डंडियाँ हैं इनको हम कैंची से काट देंगे, क्योंकि जब हम मोड़ेंगे तो ये अच्छे से मुड़ जाएं, डंडी की वजह से अच्छे से मुड़ नहीं पाएंगे। तो ये देखिए, इतने सारे पत्ते की मैंने जो डंडियाँ हैं वो काट ली हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, तोरण बनाने के लिए हमें पत्ता लेना है और इस प्रकार से मोड़ना है। दूसरा पत्ता लेंगे, उसको यहाँ पर इस प्रकार से रखेंगे और उंगली की सहायता से दबाएंगे। ये देखिए, उंगली और अंगूठे की सहायता से हमें पत्ते को दबाना है। तीसरा पत्ता लेंगे, उसको भी इसी प्रकार से दबाएंगे। और ये देखिए, यहाँ पर बड़े पत्ते का उपयोग करना है हमें, ताकि ये फ्लावर थोड़ा बड़ा दिखे। ये देखिए इस प्रकार से। अगला पत्ता लेंगे, उसको भी इसी प्रकार से दबाते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम छः पत्ते का उपयोग करेंगे। ये देखिए, अच्छे से सेट करके हम लास्ट वाला पत्ता लगा देंगे। ये देखिए, और इनको अच्छे से जमा लेंगे। ये देखिए इस प्रकार से। ये देखिए इस प्रकार से दिखाई देगा ये। और देखिए पीछे से आप देख सकते हैं। ये देखिए, अब हम यहाँ पर सुई लेंगे और ये देखिए यहाँ पर धागे में हमने गठान लगा ली है। यहाँ पर हमने मोटा धागा लिया है, आप चाहें तो पतले धागे का भी उपयोग कर सकते हैं। और ये देखिए, सुई को हमें इस प्रकार से निकालना है। ये देखिए, ये जो पत्तियों की जो नोक होती है उनको आगे की ओर रखना है। ये देखिए इस प्रकार से हमें धागा इस प्रकार से निकालते जाना है। इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें पाँच छः बार धागे से सिलना है, मतलब टाँके लगाना है। ये देखिए, ताकि पत्ते जो हैं खसके नहीं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि अगर आप यहाँ पर सुई धागे से ना सिलना चाहें तो आप स्टेपलर का भी उपयोग कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है स्टेपलर का भी। तो ये देखिए, यहाँ पर दो तीन बार सिलाई लगा दी हमने ताकि पत्ते खसके नहीं। ये देखिए, यहाँ पर हम एक गेंदा का फूल लगा लेंगे।
ये देखिए इस प्रकार से, ये देखिए इस प्रकार से दिखाई देगा। अब हम इसको एक साइड रख देते हैं। और ये देखिए यहाँ पर हमने कुछ पत्ते लिए हैं आम के और यहाँ पर पतला धागा और छोटी सुई ली है। अब यहाँ पर हमें उंगली की सहायता से इस प्रकार से रोल बनाना है। ये देखिए इस प्रकार से। और देखिए यहाँ पर सुई अंदर से निकालेंगे हम। ये जो पत्ते की बीच वाली डंडी है आप देख रहे हैं मोटी मोटी, इसके इस साइड से निकालना है हमें धागे को और इसके ऊपर से लेकर दूसरी साइड इस प्रकार से निकाल लेना है। ये देखिए धागे को हम खींच कर लेंगे इस प्रकार से। अब वापस से हमें अंदर से ही रोल के अंदर से ही सुई निकाल कर इस प्रकार से निकाल देना है। ये देखिए ये जो डंडी है इसको हम कैंची से काट लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हम गठन लगा देंगे इस प्रकार से और धागे को कैंची से काट देंगे। ये देखिए और ये जो डंडी निकल रही है इसको हम कैंची से काट देंगे। ये देखिए रोल बनकर तैयार है। इसी प्रकार से हम और बहुत सारे रोल तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर धागे का उपयोग ना करना चाहें इस प्रकार के रोल बनाने में, तो जो पेपर पिन होती है आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन बड़ी सावधानी के साथ, क्योंकि पेपर पिन चुभने का डर रहता है। तो इसीलिए आप पेपर पिन का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन सावधानी के साथ। तो यहाँ पर मैं धागे का उपयोग कर रही हूँ। ये देखिए यहाँ पर इस प्रकार से हमने दो रोल तैयार कर लिए हैं। और ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने इतने सारे रोल तैयार कर लिए हैं। और ये देखिए यहाँ पर जो एक फूल लगाया था, यहाँ पर हम वापस से सुई निकाल रहे हैं उसी फूल में से, लेकिन थोड़ी दूरी पर से। ये देखिए इस प्रकार से। और ये देखिए और सुई को आम के पत्तों के बीच में से पीछे की ओर निकाल लेंगे इस प्रकार से। ये देखिए और यहाँ पर ये देखिए ये जो पत्ता है, कोई सा भी पत्ता ले सकते हैं आप, उसको इस प्रकार से धागे से इस प्रकार से सिलना है ताकि हमारा धागा जो है पीछे से सेट हो जाए अच्छे से। ये देखिए आप देख सकते हैं इस प्रकार से धागा सेट हो गया है। अब हम यहाँ पर गेंदा हजारी के फूल लगाएंगे। ये देखिए इस प्रकार से यहाँ पर हम दो फूल लगाएंगे और दो फूल लगाने के बाद जो हमने रोल तैयार किए थे आम के पत्तों के, उनको लगाएंगे इस प्रकार से। ये देखिए इसके बाद लगाएंगे हम पीले फूल। तो फ्रेंड्स, आप ये तोरण एक कलर के फूलों में भी बना सकते हैं और दो कलर के फूलों में भी। यहाँ पर मैंने दो कलर के फूलों का उपयोग किया है। अब हम वापस से रोल लगाएंगे, ये देखिए, और वापस से लाल कलर के गेंदा हजारी के फूल लगा देंगे। ये देखिए, वापस से एक रोल लगाएंगे और फिर पीले फूल लगाएंगे दो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही कम समय में और बहुत ही सरल विधि से aam ke patton ka toran बनकर तैयार है। और इसको बनाने में हमें ज़्यादा सामान की ज़रूरत भी नहीं लगी। और फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगी कि अगर आपके पास आम के पत्ते ना हों तो आप अशोक के पत्तों का भी उपयोग कर सकते हैं, वो भी बहुत ही शुभ माने जाते हैं। इसी प्रकार से हम दूसरा तोरण भी बना लेंगे, ये देखिए। और फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगी कि आप अपनी इच्छा अनुसार इनकी जो लंबाई होती है उसको बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं। अगर आप एक बड़ा, उससे फिर छोटा, उसके बाद फिर छोटा, इस प्रकार से तोरण बनाएंगे तो बहुत ही खूबसूरत लगेंगे दरवाजे पर। ये देखिए, इस प्रकार से हम दूसरा तोरण भी बनाकर तैयार कर लेंगे। और फ्रेंड्स, आप यहाँ पर अपनी इच्छा अनुसार एक प्रकार के फूल या फिर दो प्रकार के फूलों का उपयोग कर सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी आसानी से, कितने सरल तरीके से बनता जा रहा है ये तोरण। ये देखिए, किसी प्रकार की परेशानी या किसी प्रकार की झंझट इसको बनाने में नहीं हो रही है। और ये देखिए, आप देख सकते हैं बहुत ही कम समय में और बहुत ही आसानी से aam ke patton ka toran बनकर तैयार है। और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप भी इतने ही सुंदर तोरण बनाना चाहते हैं तो देर किस बात की, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके आल के बटन को ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि जब भी वीडियो अपलोड की जाए तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।